फिल्म इंडस्ट्री एक ऐसी जगह है जहां पर हर तरह के रिश्ते पाए जाते हैं। प्यार, दोस्ती, दुश्मनी, धोखा, वो सब कुछ जिसके बारे में हम सुनते आए हैं। और कभी-कभी हमें ये भी सुनने में आता है कि दो एक्टर के बीच में काफ़ी विवाद रहा, उन्होंने आपस में बातचीत बंद कर दी, मिलना जुलना बंद कर दिया। और कभी-कभी ये भी सुनने में आया कि बहुत दिनों से उनकी बातचीत बंद थी और फिर वो दोस्त बन गए। आज के video में हम बात करेंगे Danny और Salman Khan के बारे में। Danny ने Salman Khan के साथ उन्नीस सौ इक्यानवे में एक फिल्म में काम की थी और उसके बाद उन दोनों के बीच में ऐसा क्या हुआ था कि लगभग Danny और Salman Khan ने तेईस साल तक किसी फिल्म में साथ में काम नहीं किया। बने रहिए हमारे साथ, जानेंगे आज के video में। हेलो और नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूँ अपने लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। मैं हूं गोविंद और आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल पर जिसका नाम है Bollybacchan. उन्नीस सौ इक्यानवे में Sawan Kumar Tak द्वारा निर्मित और निर्देशित फिल्म Sanam bewafa रिलीज हुई थी। इस फिल्म में Salman Khan के साथ नवोदित अभिनेत्री चांदनी थी। साथ में थे प्राण, Danny, पंकज धीर, पुनीत इस्सर और भी बहुत सारे कलाकार। फिल्म एक ज़बरदस्त हिट हुई थी, लेकिन इस फिल्म की शूटिंग के दौरान काफ़ी कुछ घटा था। Salman Khan की पहली film as a lead actor जब मैंने प्यार किया हिट हुई तो Salman Khan को ऐसा लगने लगा था कि वो एक बहुत बड़े स्टार हो गए हैं। और ऐसा वाजिब भी है, जब किसी को सफलता बहुत जल्दी मिल जाती है तो उसके सर पर सफलता का नशा ऐसा छाता है कि वो ये भूल जाता है कि सामने कौन खड़ा है। किसी की कद्र ना करना, बेपरवाह हो जाना, लापरवाह हो जाना, ये वाजिब सी बात है। फिल्म की शूटिंग के दौरान अक्सर Salman Khan सेट पर देर से आते थे। उनके देर से आने की वजह से सावन कुमार काफ़ी परेशान रहते थे। सावन कुमार उन्हें काफ़ी समझाने की कोशिश करते थे, लेकिन Salman Khan अपनी आदत से बाज नहीं आते थे। एक बार ऐसे ही हुआ, Salman Khan के साथ Danny का एक सीन फिल्माया जाना बाकी था और Danny अपने वक्त के पाबंद थे, वो अपने समय पर पहुंच चुके थे, लेकिन Salman Khan नहीं आए थे। Salman Khan काफ़ी लेट से पहुंचे। इस बार सावन कुमार ने Salman Khan को बहुत खरी खोटी सुनाई। Salman Khan भी बहानाबाजी करने लगे, उल्टा पुल्टा बोलने लगे। ये देखकर Danny भी इस विवाद में आ गए। उन्होंने भी Salman Khan को डांटने की कोशिश की, लेकिन Salman Khan ये भूल गए कि सामने में Danny है जो कि एक सीनियर एक्टर है और शिष्टाचारवश उनकी कद्र की जानी चाहिए। लेकिन Salman Khan ने इसकी परवाह नहीं की और वो Danny से भी उलझ गए। बात बढ़ने लगी थी। खैर, किसी तरह से मामला शांत हो गया।
Danny को काफ़ी बुरा लगा। उन्हें ये लगने लगा कि Salman Khan हो सकता है सलीम खान के बेटे हो, लेकिन उन्हें ज़रा भी तमीज़ नहीं है, वो अनुशासन प्रिय नहीं है। और उन्होंने तय किया कि वह Salman Khan के साथ किसी फिल्म में काम नहीं करेंगे। लेकिन Salman Khan की होम प्रोडक्शन की फिल्म Jai ho जब निर्माणाधीन थी तो Danny को इसमें विलेन के लिए कास्ट किया गया। अब पता नहीं Danny को इस फिल्म में काम करने के लिए किसने मनाया और कितना मनाया। Danny और Salman Khan फिर से एक बार 2014 में पुराने रंज को भूल के एक साथ फिर से काम किए। और इस तरह से Salman Khan और Danny जो 23 साल तक एक दूसरे के साथ किसी फिल्म में नज़र नहीं आए थे, 2014 में Jai ho के साथ एक साथ पर्दे पर दिखे। तो दोस्तों ये थी आज की स्टोरी। स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, comment करके ये बताएं कि क्या आपने Sanam bewafa या Jai ho देखी है, comment में ज़रूर लिखें। और इसी तरह की बेहतरीन स्टोरी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद।